अब देखो कई दिनों से यार बहुत ही ज्यादा मैं परेशान हूँ और मैं यही सोचने में लगा रहता हूँ कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया जाए जिससे तुम लोगों को भी पसंद आए।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
बट इस बार मैं तुम लोग के लिए ऐलान कर रहा हूँ कि तुम लोग को जो भी टॉपिक के ऊपर एंड जो भी ट्रिक के ऊपर वीडियो चाहिए तुम लोग उसको कमेंट में जरूर बता देना मेरे को। एंड अभी तुम लोग कमेंट कर ही देना, तो मैं कोशिश करूंगा उसी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने के लिए एंड तुम लोग को इजीली तरीके से तुम लोग का गेम प्ले इंप्रूव करने में हेल्प कर पाऊंगा मैं। अब देखो इस वीडियो के अंदर हम लोग टोटली कवर करने वाले यूएमपी को लेकर। अब देखो यूएमपी के बारे में अगर देखा जाए तो बहुत सारे बंदे ऐसे हैं जिनको यूएमपी के बारे में हेडशॉट मारना मतलब ना के बराबर आता है। एंड कई सारे ऐसे बंदे हैं जिनका हेडशॉट लगता भी है बट पहले तो उनका दो तीन बॉडी शॉट लगता है, फिर जाके उनका इजीली तरीके से हेडशॉट कनेक्ट होता है। बट अगर मैं तुम लोगों को कहूँ कि तुम लोग इजीली तरीके से एक हाई डिवाइस वाला भी एक लो डिवाइस वाला भी दोनों बंदे बिना किसी प्रॉब्लम के अगर मैं कहूँ तो इजीली तरीके से पूरा डायरेक्टली तरीके से हेड पे कनेक्ट कर सकते हैं, तो आप लोग मानोगे नहीं। बट लेकिन तुम लोग इस वीडियो को देखने के बाद इजीली तरीके से मानने लगोगे, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद तुम लोग मानोगे ही नहीं। तुम लोग इस वीडियो को देखने के बाद परफेक्टली तरीके से अपने गेम प्ले के अंदर इजीली तरीके से यूएमपी परफॉर्म भी कर पाओगे। एंड इतना ही नहीं गाइस यार, अगर तुम लोग मेरी वीडियो क्लिप में देखो जितना इजीली तरीके से मैं हेडशॉट कनेक्ट कर ले रहा हूँ उतना ही इजीली तरीके से तुम लोग भी प्रूफ के साथ में कनेक्ट करोगे। एंड इस वीडियो के अंदर मैं तुम लोग को जितनी भी ट्रिक बताने वाला हूँ, ये ट्रिक देखने के बाद एंड जो लास्ट वाली ट्रिक है उसको अगर तुम लोग देख लेते हो एंड वही ट्रिक को अगर तुम लोग अपने गेम के अंदर परफॉर्म करते हो तो समझो तुम लोग का बहुत ही परफेक्टली तरीके से इजीली तरीके से हेडशॉट कनेक्ट होगा। यस गाइस यार, वीडियो को तुम लोग कहीं भी स्किप जरा सा भी मत करना। यस गाइस यार, बढ़ते यार अपनी वीडियो की टॉपिक की तरफ, बट उससे पहले यार अब देखो अगर तुम लोग चैनल पे नए नए हो ना यार तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड अगर तुम लोग पुराने हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर करके जाना। तो बढ़ते यार अपनी वीडियो की टॉपिक की तरफ। अब देखो अगर तुम लोगों ने उससे पहले वाला वीडियो मेरा अगर यूएमपी का देखा रहेगा तो उस वीडियो के अंदर मैंने तुम लोग को जैसे कि बताया था कि तुम लोग के लिए जो दो गन होती है ये दोनों गन की स्किन तुम लोग को यूएमपी में बहुत ही ज्यादा हेल्प करती है, जिससे तुम लोग का बहुत ही इजीली तरीके से और बहुत ही आसानी तरीके से हेडशॉट कनेक्ट होता है। एंड उस वीडियो के अंदर मैंने तुम लोग को स्किन भी बताई थी कि कौन कौन सी स्किन है। एंड अगर तुम लोग ने वो वीडियो को नहीं देखा तो जाके उस वीडियो को देख लेना, वो वीडियो भी तुम लोग के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगा। एंड या फिर वो वीडियो तुम लोग को डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अब देखो बात करते हैं यहाँ पे स्किन के बारे में। अब देखो वो स्किन ये दोनों गन की थी। अब ये दोनों गन जो है ना मोस्टली देखा जाए तो फ्री फायर में हर एक बंदे के एंड हर एक प्लेयर के पास होता है, क्योंकि ये गन फ्री फायर में हमेशा की तरह से ये फ्री में सबको मिला था। एंड ये गन बहुत ही परफेक्टली तरीके से देखा जाए बहुत ही इजीली तरीके से हेडशॉट कनेक्ट करने में हेल्प करता है। अब देखो जैसा कि सारे बंदे को लगता है कि कोई कोई कैरेक्टर भी जो होता है जो कि हेडशॉट कनेक्ट करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है, बट यहाँ पे ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर है जो कि तुम लोग की एक्यूरेसी इंक्रीज करते हैं, जिससे तुम लोग को और भी परफेक्टली तरीके से हेडशॉट कनेक्ट होने में हेल्प करता है। एंड वो कैरेक्टर है डीवी कैरेक्टर। एंड ऐसे और भी कैरेक्टर है, बट डीवी कैरेक्टर का देखा जाए ये कैरेक्टर यही कहता है कि ये कैरेक्टर को यूज करने के बाद तुम लोग की जो एक्यूरेसी होती है बहुत ही ज्यादा इंक्रीज होता है, जिससे तुम लोग बहुत ही ज्यादा परफेक्टली तरीके से हेडशॉट कनेक्ट करने में हेल्प करता है। यस, तुम लोग चाहो तो डीवी कैरेक्टर को जरूर यूज कर लेना। देखो एसएमजी की गन देखा जाए तो ऐसी बहुत सारी गन्स हैं जिसको सारे बंदे चलाते तो हैं, बट अगर जब भी उनके गेम में यूएमपी या फिर सीएस जैसे रैंक में यूएमपी गन दिखती है सबसे पहले हर एक बंदा यूएमपी गन को ही लेना पसंद करता है, क्योंकि यूएमपी गन जितना इजीली तरीके से चलती है एंड जितना इजीली तरीके से इससे हेडशॉट तुम लोग कनेक्ट कर सकते हो ट्रिक को जानने के बाद, उतना किसी और भी गन से नहीं कर सकते हो तुम लोग परफेक्टली तरीके से। अब देखो, कई सारे बंदे बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि इसमें से कौन सी गन से हम लोग परफेक्टली तरीके से फिर कौन सी स्किन से चला पाए। बट देखो, अगर मेरा मानना यह है कि अगर तुम लोग के पास स्किन नहीं भी होती है यूएमपी की, तभी भी तुम लोग बहुत ही परफेक्टली तरीके से हेडशॉट कनेक्ट कर सकते हो। अब देखो यूएमपी से किस तरीके से हेडशॉट मारा जाए, ये बहुत ही बड़ा मिस्ट्री बन चुका है। क्योंकि काफ़ी सारे बंदे जो ऐसे बहुत सारी ट्रिक को एंड टेक्निक्स को फॉलो करने के बाद भी उनका यूएमपी से हेडशॉट नहीं लग रहा है। क्यों नहीं लग रहा है? अब इसका सबसे बड़ा रीजन पहला ही आता है प्रैक्टिस के ऊपर। अब देखो, जितना ज़्यादा तुम लोग अगर प्रैक्टिस करते हो परफेक्टली तरीके से अपने गेम के अंदर या फिर ट्रेनिंग हाउस के अंदर, उतना ही ज़्यादा तुम लोग का एक्सपीरियंस इंक्रीज होता है। अब देखो, अगर तुम लोग डायरेक्टली तरीके से किसी भी बंदे का अगर टिप्स एंड ट्रिक को अगर फॉलो करते हो और तुम लोग सोचते हो कि इजीली तरीके से हम लोग को जाके उसी ट्रिक को फॉलो करके हेडशॉट कनेक्ट हो, अगर तुम लोग ने देखा रहेगा तुम लोग का कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से इजीली तरीके से तो लगता है, बट तुम लोग का परफेक्टली तरीके से देखा जाए तो हमेशा की तरह हेडशॉट नहीं कनेक्ट होता है। क्यों? क्योंकि तुम लोग प्रैक्टिस बहुत ही कम करते हो। अब देखो, अगर तुम लोग प्रैक्टिस की तरफ़ अपना ज़्यादा ध्यान देते हो एंड जब भी तुम लोग ट्रेनिंग ग्राउंड से लेके जगह प्रैक्टिस करते हो परफेक्टली तरीके से, या फिर तुम लोग अगर सीएस भी खेलते हो एंड वहाँ पे भी तुम लोग अगर प्रैक्टिस करते हो तो इजीली तरीके से तुम लोग बहुत ही कम दिनों में तुम लोग ये समझ जाओगे अपने डिवाइस के अकॉर्डिंग तुम लोग को कितना ज़्यादा ड्रैग करना अपने फायर बटन को एंड तुम लोग का जो ड्रैग करने का स्पेस है वो कितना चाहिए होता है, तुम लोग को इजीली तरीके से पहले ये समझ में आ जाएगा। एंड जितना जल्दी तुम लोग को ये चीज़ समझ में आता है, उतना ही इजीली तरीके से तुम लोग हेडशॉट बहुत ही जल्दी कनेक्ट कर पाओगे। एंड यही सेम चीज़ अगर मैं बता दूँ तुम लोग को तो यही सेम चीज़ मैं भी फॉलो किया हूँ। अभी जाके मुझे परफेक्टली तरीके से हेडशॉट मारने में हेल्प होता है। एंड कई सारे बंदे जो कि तुम लोग को बताएँगे कि ट्रिक के अकॉर्डिंग चलो तो इजीली तरीके से लगता है, ट्रिक के अकॉर्डिंग लगता है, बट कहीं ना कहीं से तुम लोग की प्रैक्टिस भी बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। एंड ये चीज़ बहुत ही कम बंदे एक्सप्लेन करते हैं। यस गाइस यार, ये सारी टेक्निक को फॉलो करने के बाद भी अगर तुम लोग को नहीं लग रहा है तो तुम लोग को प्रैक्टिस की बहुत ही ज़्यादा नीड है, तो तुम लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो आता है, देखो नॉर्मली तरीके से देखा जाए तो यूएमपी से ड्रैग करने के लिए जो कि हर एक बंदा हमेशा वो सीधा ही अपने फायर बटन को ड्रैग करता है, जिससे परफेक्टली तरीके से उसका हेडशॉट कनेक्ट होता है। एंड कहीं ना कहीं से यूएमपी जैसी गन से हेडशॉट कनेक्ट करने के लिए तुम लोग को सीधा ही ड्रैग करना होता है, भी स्मूथली तरीके से। देखो इसका दो ही रीजन हो सकता है कि तुम लोग को कब और कैसे ड्रैग करना है। सबसे पहले हम लोगों को ये समझना पड़ेगा। अब देखो, अगर तुम लोग का बंदा ज़्यादा क्लोज रेंज में होता है, तुम लोग को हमेशा की तरह तुम लोग का एम जो होता है एनिमी के आसपास भी होता है, फिर चेस्ट भी होता है, तो वैसे टाइम पे तुम लोग हमेशा फास्टेस्ट तरीके से ड्रैग करना है, लाइक कुछ इस तरीके से। अब अगर तुम लोग का जो बंदा होता है अगर लॉन्ग रेंज में होता है एंड अगर तुम लोग का जो एम होता है अगर चेस्ट पे होता है तो सबसे बेस्ट होता है तुम लोग का हेडशॉट कनेक्ट करने में और भी इजीली तरीके से, क्योंकि वैसे टाइम पे तुम लोग का जो बंदा होता है लॉन्ग रेंज में होता है एंड तुम लोग का जो परफेक्टली तरीके से जो एम होता है चेस्ट पे होता है। एंड ऐसे टाइम पे जब भी तुम लोग अपने फायर बटन को लाइक कुछ इस तरीके से स्मूथली तरीके से ड्रैग करते हो तो बहुत ही परफेक्टली तरीके से तुम लोग का हेडशॉट कनेक्ट होगा। एंड ये चीज़ हर एक बंदा फॉलो कर सकता है एंड इसको प्रैक्टिस करने के बाद समझ सकता है। एंड उसके बाद जो आता है, जब भी लाइक कुछ इस क्लिप के अकॉर्डिंग अगर बंदा ज़्यादा क्लोज रेंज में होता है वैसे टाइम पे तुम लोग गाइस यार अपने फायर बटन को लाइक कुछ इस तरीके से रोटेशन रैक का यूज़ कर सकते हो। अब ऐसा नहीं है कि गाइस यार तुम लोग रोटेशन रैक को बहुत ही फास्टली तरीके से यूज़ करो, क्योंकि यूएमपी जैसी गन से रोटेशन रैक परफॉर्म करते समय तुम लोग को हमेशा स्मूथली तरीके से ही रोटेशन रैक का यूज़ करना है, जिससे बहुत ही परफेक्टली तरीके से लाइक कुछ इस तरीके से हेडशॉट लगते हुए दिखाई देगा। एंड ये सारी चीज़ें अगर तुम लोग अपने गेम के अंदर जब भी समझते हो तो बहुत ही ईजिली तरीके से तुम लोग का हेडशॉट कनेक्ट होगा। तो बस यार गाइस आज की वीडियो में इतना है। I hope तो बस यार गाइस आज की वीडियो में इतना है। I hope guys यार कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी एंड वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं गाइस यार नेक्स्ट वीडियो में।